जहां तक मेरी नज़र जारी है केवल लोग ही लोग नज़र आ रहे लग रहे समुद्र हो चुका है मैदान में तो इतने लाखों लाग दस लाग से ज़ादा लोग आ गये लेकिन सरकों पर पट्टर के कई लोग अभी बाहर फसे हुए प्रशाशन ने रात बर तंग किया लेकिन फिर भी आप लोगों ने मजबूत इरादे के साथ आप सब लोग आए तो आप सब लोगों का हम धन्यवाद करते हैं 3500 किलोमिटर हम लोगों ने 10 दिन में पुरे बिहार घूमने का काम किया और आप लोगों को हमने आमंत्रन किया था कि आप सब लोग पटता चले और इतनी बरी संख्या में आप लोग आए हैं तो आज रिकॉर्ड टूटा है पूरी रहलियों का जो है रिकॉर्ड टूटा है यही गांधी मैदान है यहां राजजितिक रहलिया तो होती थी लेकिन जब तेजस्वी सत्रा महीने सरकार में था तो नौकरी का भी रहला यही मैदान से एक साथ दो लाख लोगों को हमने निर्क्ति पत्र बटवाया था याद है कि नहीं है तो रोजगार मेला भी रोजगार रहली भी हम लोगों ने इस धर्ति पे किया है उसलिए आप सब लोग जो विश्वास के साथ आए हैं अपने भाई को अपने बेटे को आच्छिवाद देने के लिए इसके लिए आप सब लोगों को हम धन्यवाद देना चाहते हैं आप सब लोग जानते हैं चाचा जी पलड़ गए लेकिन पलड़ गे तो जहां भी रहे सुखी रहें आप लोग तो जानते हैं हम आप से पूछना चाहते हैं सबसे पहली बार आपने किसके मूँ से सुना था दस लाग नोकरी का पत्ता में बिहार में पोश्टर लगवारे हैं नितीश कुमार जी हमारे आदर दिया हैं हमारे चाचा हैं हम उनका आदर करते हैं सम्मान करते हैं बुजर्ग हो गए हैं लेकिन पोश्टर लगवारे कि रोजगार मतलब नितीश कुमार यह वहीं नितीश कुमार जी हैं जब 2020 में हमने वादा किया था कि 10 लाग सरकारी नोकरी देगे तो मुख्मान्टी जी ने कहा तक कहा से आएगा पैसा अपने बाप के पास सिला करके बेतन बाटेगा और संबाव हैं सोचो जो 17 साल में नहीं हुआ उसी मुख्मंत्री से उन्हीं के हाटों 17 महीनों में हमने इसी मैदान में लगबत पांच लाग लोगों को सरकारी नोकरी हम लोगों ने दिलवाने का काम किया मा गडबंधन के साथियों को भी धन्यवाद देते कि विप्रिच्टिती में भी तो लोगों ने हमारा साथ दिया लेफ्ट की पार्टियां कॉंग्रेस पार्टियों ने लेकिन 17 महीने में हम गदना कराई, आरेक्षान की सीमा 75 % कराया, अर्तिंप पिच्छो भाईउ का हमeseं हम लोग ने 24 जार्रैप नलग भाईउ का बराई। हमने आदिवासी भाईउ का बनाया, जो काम अजादी के बाद से अब तक नहीं हुआ था, किसी सरकार ने नहीं किया था, उस काम को बिहार में हम लोगों ने करके दिखाया केवल सत्रा महीने हुमे सिक्षा मित्र हों, विकास मित्र हों, टोला सेवक हों, तान्मी मर्कज के लोग हों, आंगनभारी हों उन सब के मान देखों हम लोगों ने बढ़ाने का काम किया दुगुर्णा किया मम्ता आशा का भी फाइल हम कर चुके है लेकिन मुख्बंती जी कई माइनों से रोक करके रखे है कैबनेट पे फाइल नहीं आने देने स्वास विबाग से एक लाग तीस हदर का पबलिक हेल्ड कैटर का फाइल दबार करके रखे हैं लेकिन कितना भी दबाएंगे तेजेश्वी खड़ा है आपकी लड़ाई में आपको आपका अधिकार दिला करके रहेगा तो इस लड़ाई में साथ है की नहीं है दोनों हाथ उटा के बताइए अगर आप साथ दोगे तो तेजेश्वी मर मिट्टे को तैयार है आपके लिए कुछ लोग कहते रहते हैं कि माई की पाटी है मुसल्मान यादव की पाटी है हम कहना चाहते हैं माई के साथ साथ बाप की भी पाटी है यह माई बाप की पाटी है बी से बहुजन ए से अगरा दूसरे ए से आधियाबादी महिला और पी से पूर यानि बाप यानि माई एक वुज़ेट की पाटी है ये अर्वाई बाप हमारी जन्ता है आप ही हमारी ताकत है आप ही हमारी प्रेड़ना है आप सब लोगों का अर्शिर्वाद हमेशा आप लोगों का मिलता रहा है उसी ताकत के बदलत आगे की लड़ाई हम लोग लड़ रहे तो आप लोगों का साथ है ना विश्वास दिनाते हैं अपनों और आज जेडी का मतलब मोदी जी कुछ भी कहते रहे लेकिन आज जेडी का मतलब है आज से राइट्स यानि अधिकार जे से जॉब मतलब नोक्रिया और डी से डिवलिप्मेंट लिए बता विकास यानि अधिकार नोक्रिया विकास राइट्स जॉब डिवलिप्मेंट ये है अरज जेडी का मतलब डी जेडी के लोग जगा जगा तोर फोर करते रहते हैं इस तिन सुर्कारों को तोर लिया जाता अरे कुछ विदायक इधर से उधर कर दे कोई फ़ल्क नहीं पढ़ने वाला है लेकिन जनता को कहां से खरी देगे जनता जवाब देगी जवाब दीजेगा ना कुछ लोग दर के कारण कुछ लोग लालच के कारण धुटने तेकते हैं मोदी जी के आगे बाट पा के आगे लेकिन मुझे गर्व है अपने पिताबाण किसी ने बएस सबनी में विम्जा आई कितना भी डराया गया कितना भी कोशिश किया जुकाने का लेकिन हमारे पितादे जरने का काम किया कभी जुके नहीं कभी दरे नहीं और हम विश्वार दिराते हैं जब लालू जी नहीं दरे तो उनका बेटा दरेगा लरेंगे आख्री सास्ता ये विचार धाना की लनाई है और आप सब लोगों को साता आना होगा सभी समाजवादी भाईयों को साता आना होगा कभी राहो जी को ईडी का समन अभी देखे उत्तर प्रदेश में घडबंदन हुआ हमारे बड़े भाई को तुरण सीबी आई के लोग आगे अकिले जी को समन भेज दिया हमारे तो पुरे परिवार को समन भेजा ही लेकिन हम लोग दरने वाले लोग नहीं है ये बीजेपी के आई-टिस देन वाले लोग से आपो डरने गें हम लोग दरेंगे नहीं न जुकेंगे जंता की लराई में जंता के साथ खणे रहेंगे आप संब लोग washing machine तो सुनते थे washing machine कितना बाढ़ से बड़ा भी भ्रष्टचारी जो होगा वह बीजेपी में जाता है तो उसका धुलाई हो जाता है साथ हो जाता है लेकिन बीजेपी washing machine के साथ साथ dustbin वाली party हो गई है कूरा दान हो गया है सब party का कूरा जाकर करके BJP में चला जा रहा है उसलिए ये washing machine के साथ साथ dustbin वाली party है यह आप जानते BJP के लोगों ने दो दो मुखमत्री बनाया है एक और एक और foul mouth है अना अब चला बोलता है और दूसरा जो है loud mouth है बर बोला है लेकिन आप सब लोगों को बोलेगे कि यह जो उत्मुक्तमल्टेजिन को बनाया है जो बर बोले है 14 साल से चुनाओं नहीं लड़े है चुनाओं नहीं लड़े और लड़े और जीते हैं तो अरे हमोरे चाचा तो पर्टी मुआते ही है लेकिन समराज शौरी भी काम नहीं है पर्ट पर्टी बदल चुके है और आज तक चुनाओं लड़े तो ज्यादा हम लोग क्या कहें लेकिन मोदी जी आये थे कलिया क्या बोल करके गए वही जुमला वही बक्वास की बाते जूट प्रचार हम तो शुरू से कहते हैं मोदी जूट बोलने के फैक्टरी है मैंडूफैक्शनर है मोदी जी होल सुलर के साथ डिस्ट्रिब्यूटर भी है जूट बोलने के आप लोगों ने पिछले बार 40 में से उन 40 MP 20 MP को जिताया आज यहाँ बिहार के जिले जिले से हर लोग आए है बाजपा के सांसदों से पूछना कि उनके जिलाव में बाजपा के लोगों ने क्या किया बताओ मोदी जी ने कोई कारखा ना दिया कोई नौक्रिया दी पलाइन रोता गरी भी बिटता ही क्या महगाई कम की कहाँ से फिर बियार को विशेश राज का दरजा देना था वो भी नहीं दे पाए जरा सवाल किजेगा कि आप कहते थे दो दो करोर रोजगार देए पंदा पंदा लाग रुपया खाता में देगे क्या हुआ इसलिए आने वारे समय में आकलन करके आप लोग निर्ना लीजेगा और वोट देने का काम किजेगा तो आप सब लोगों को ये कहना है कि भासपा के लोग गोबर को भी गाजर का हलुआ दे करके परोज देते हैं इतना जूट बोलते हैं ये लोग बता गोबर को गाजर का हलुआ बना करके दे देते हैं परोज देते हैं जूटा लोग है ये लोग इसलिए करनाय थे प्रधाल मत्री जी बोल रहे थे हमारे पिता के बारे में हमको इंडरेक्ट बोले कि अपने पिता का नाम क्यों नहीं लेता है अपने पिता का काम क्यों नहीं गिनाता है मोधी जी खोड़ा कान, खोल के सुनिये आज, इसी ब्यार की धर्टी से हम बोल रहे हैं, कल आपने बोला, आज उसका जवाब देने हम आए हैं, चेश्मा साथ कर लिजिए, खोल के ये नजारा देखो, जन सहलाब है, मोदीजी, जरा बताइढे, नब्या अजार करोर का मुनाफा यू पीय वन में उवा था, लालू जी ने एप यासी काम किया, आज तक रेल्वे को मुनाफा नहीं हुआ था, लालू जी ने रेलवे को दिया या पुल्जी पती को दिया किसको दिया रेलवे का निजी गिरंग कर दिया अब बात करते हैं कि लालू जी ने क्या किया जितना कूली भाई था सब को नोकरी दे लेगा काम किया पर्मनेंट कर देगा काम किया आपने कितना कूली भाई को क्या किया जरा वो यह तो कुलर लालू जी ने खुलर चलवाए खुलर रेलवे में ताकि कुमार भाई सबको रोजगार मिले यह काम किया लालू जी ने आपने क्या किया बियार में चक्ता करखाना से लेके कई रेलवे का तीन चार ठैक्टरी दिया आपके रहते हुए दस सार आपने क्या किया अरे लालू जी मुक्मंदी थे जो देश में कभी नहीं हुआ मांसिक गुलामी से मुक्ती लालू जी ने दिलाया बिहान में सबाजिक नहीं करके दिखाया गरीबों को आवास दिया आज कोई भी गरीब नबे के बाद अपना धिकार के लिए लड़ना जानता है अजी पिछला लड़ना जानता है दलित लड़ना जानता है अधिवासी लड़ना जानता है अच्छा के एक भाई लड़ना जानते है अब कोई चपल उतुआ देगा अब कोई कुवा का पानी नहीं पीने देगा अरे अब कुवा का पानी नहीं दस दस गो कुवा बना लेगा अजरुआत परे तो उन्हीं लोगों का पानी पिला देगा क्या बात करते हैं ये लोग उसलिए बात पाके लोग के वाल बक्वास बोलते है जूट बोलते हैं, बोलते हैं परिवारवादी लोग हैं, परिवारवादी लोग हैं, अरे पीछे समराज चोदरी बेठे वे हैं, रामभिलाज पास्वान जी के भाई बेठे वे हैं, पारसी, कही नेता, बीजेपी में परिवारवाद के लोग हैं, तो वहाँ इनको परिवा लेकिन मानने नितीश कुबार जी यूटन जो लिए है समझे कि अब हमको लगता है कि राज सरकार को इंशोरेंस अब बीमा करा लेना चाहिए मोधि की बड़ी मस्दूद गरंटी मोधी की गरंटी मोधी की टारेंटी कोई बताओ कोई ले सकता है कि आई जब चाचा बोल रहते कि अब हम नहीं जाएंगे कहीं, अब हम यहीं रहेंगे, अजीवर, तो मौदीदी हसने लग गये, क्यों हसने थे भाई, मौदीजी क्यों हसने थे, अब हमारे चाचा को बार बार यह क्यों बोलना परता है, कि हम जो है, अब कहीं नहीं जाएंगे, मल जाएंगे, मिट जाएंगे, मिट्टी म सुगे हैं आप लोग जितिक रोशिन का फिम का गहना है इधर चला बे उधर चला इधर चला जाने कहां बे कि इधर चला अरे अरे फिसल गया अरे चाचा जी चलिए आप बुज़ोर गया आपको यहीं से हाजोर के पदाम लेकिन एक बात ते हैं जद्यू दोजार चौबिस में खत्मा हो जाएगी यह मेरा कहना है बताओ सची बात है कि रहे जद्यू का कोई भविश है क्या कोई भविश नहीं है आप इधर चलिए अब आपका कुछ बचबे नहीं करेगा तो आप फिसल जाओगे कहीं के नहीं रहोगे तो इसलिए आप सब लोगों को यह कहना है एक तरह फिल लोगों का घटबंधन जो है एक तरह फिरकाप्रस्थ है और उतके साथ मौकाप्रस्थ है लोग है एक तरह फिरकाप्रस्थ ए एक तरफ जो है मौका प्रेस्ट्चि को इसलिए आप सब लोगों को जादा कुछ हम नहीं कहींगे, लेकिन आप आप तेजशवी से प्यार करते हैं, मेरी एक बात मानोगे, मेरा एक काम किजेगा, कि आप सब लोग गरीबों को जोड़ने का काम किजे दलिद भाईयों को सम्मान दीजे उनके दुख सुक में पाति पिछड़ों का दिवासी भाईयों का अब चक्यक भाईयों का भागिदार बनोगे अब आप लोगों कोई काम करना पड़ेगा काम किजेगा ना हम भी साथ रहेंगे साथ साथ मिलके काम करेंगे तो जादा कुछ ना कहते हुए सभी हमारे वरिश देता सब लोग यहाँ है राहुल जी है अकलेश जी है खरगे साथ है दीराजा साथ यह चुरी जी दिपावलकर जी लालू जी आप लोगों के सबच बात रखे ये तो हम इनी शन्द शब्दों के साथ आप सब लोगों का स्वागत करते हैं आप सब लोगों को धेरो धन्यवाद देते हुए अपनी बात को विराम देते हैं मेरे साथ दाला लगा करके हम अपनी बात को सबाब करेंगे हम बोलेगे भाजपा भगाओ दोनों आठ उठाके बोलिएगा बातपा भगाओ बातपा भगाओ बातपा भगाओ बहुत भुध धन्नेवाद ब्यार की जंता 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 बाद प्यार की जन्ता जन्दाबाद प्यार की जन्ता जन्दाबाद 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 बहुत भाद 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 सभी पार्टी के कारेकर्टाओं को महागट बंदन के साथियों को इतने कम समय में आप सब लोगों ने आयोजन किया सबी कारे करताओं को पदादिक्तारियों को विधायकों को M.P.O. को सब को हम धन्यवाद देते हैं इस्रैली के सफलता के लिए जैन!